सो हेलो एवरीवन, तो आप लोगों के सात बजते ही आप लोगों का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। जैसे कि मैंने टेलीग्राम पे पोस्ट किया था अराउंड शाम के चार पाँच बजे कि आप लोगों का रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा सेवन पी एम पे। तो जैसे ही सात बजे आप लोगों का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। और जितना मैंने आप लोगों को कट ऑफ बताया था, कट ऑफ के रिगार्डिंग मैंने कोई अलग से वीडियो नहीं डाला था वाई ग्रुप का, बस मैंने आपको ये बताया था जो अगर आप पिछला अग्निवीर के रिगार्डिंग वीडियो चेक करोगे C A P F S C से पहले जो मैं वीडियो डाला था कि किन लोगों को आगे फेज़ टू की प्रिपरेशन करनी और किन को नहीं करनी, तो मैंने यही बोला था साफ साफ कि मेरे अकॉर्डिंग थर्टी टू से लेकर थर्टी फाइव के बीच में कट ऑफ जाएगी और जिसका थर्टी फाइव प्लस है वो अपना आराम से फॉर श्योर शॉट तैयारी कर सकता है। और कट ऑफ अगर मैं बात करूँ वाई ग्रुप का तो thirty four point two, thirty four exactly गया, ठीक है। ये स्टूडेंट है, thirty four point two five इनके मार्क्स आए हैं। अब यहाँ पे आपको चीज़ें ध्यान से सुननी है जो मैं यहाँ पे आपको बोल रहा हूँ। रिजल्ट कैसे चेक करना सारी चीज़ें आपको बताता हूँ, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली मेरे लिए भी आज काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन रहने वाला है। नॉट जस्ट बिकॉज ये रिजल्ट आ रहा है, रिजल्ट तो आ रहा है वो इंपॉर्टेंट दिन है, लेकिन पिछली बार भी जुलाई में पढ़ाया था उसका रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। उसकी काफ़ी क्यूरियोसिटी थी ये जानने की कि इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट अपने प्लेटफॉर्म से यानी कि PARMAR DEFENCE प्लेटफॉर्म से सिलेक्ट हुए हैं, कितनों ने एग्ज़ाम क्रैक किया है, ठीक है। फाइनल तो वो भी एनरोलमेंट वगैरह आएगी वो तब पता चल जाएगा और वो भी काफ़ी जल्दी हो जाएगी क्योंकि आप देख रहे हो कि कितना स्पीड अप प्रोसेस हो रही है। इकतीस को एग्ज़ाम खत्म हुआ, दस को रिजल्ट आ रहा है और आप देखना तुरंत ही आपका सारा चीज़ें क्लियर होने वाला है। तो उसके रिगार्डिंग मैं फर्दर आपको गाइड करूँगा, नो डाउट, जिनका आगे जिनका क्लियर हो गया, जिनका नहीं हुआ, सबको गाइडेंस मैं यहाँ पे देने वाला हूँ आगे। और इसी चीज़ इसीलिए मैं वेट कर रहा था, मैंने कोई कट ऑफ के रिगार्डिंग ऐसा अलग से या फिर कोई अलग से मैंने कोई रिजल्ट कब आएगा वो नहीं डाला, बिकॉज रिजल्ट का सबको पता ही था और फिर कट ऑफ का मुझे वही पता था दस को रिजल्ट आना ही है, तो फिर दो तीन दिन पहले वो वीडियो डाल को डाल के क्या ही कर लेता, वो मैंने आपको बता दिया था। जिसके पैंतीस प्लस है वो क्लियर है, यानी कि वो आराम से अपनी तैयारी करे फेज़ टू का, ठीक है। तो वही यहाँ पे हुआ, थर्टी फोर गया है cut off other than science subjects यानी कि वाई ग्रुप का, और एक्स ग्रुप का मैं बात करूँ साइंस सब्जेक्ट का तो 28 मार्क्स यहाँ पे गया है कट ऑफ। इस बार पेपर जो है काफ़ी हार्ड आया था अगर मैं एक्स ग्रुप की बात करूँ, और वाई ग्रुप में भी जो मैथ्स था दैट वाज कैलकुलेटिव। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट मेरे लिए इसी सेंस में है बिकॉज पिछली बार भी रिजल्ट नहीं है और इस बार भी रिजल्ट आया। मुझे पता है, I am very much sure कि काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं और सेलेक्ट हुए होंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। और मेन ये नहीं है कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट सेलेक्ट हुए, मेन होता है किसी भी कोचिंग में सिलेक्शन रेशियो कितना है। सिलेक्शन रेशियो बोले तो कितने टोटल नंबर स्टूडेंट में कितनों का सिलेक्शन हुआ। और ये अभी अंदाज़ा ऐसे लगेगा जब आप में से जितने लोगों ने भी यहाँ पे पढ़ाई की है, पीटीएस लगाया है, महा पीडीएफ है, फिर वीडियो से हेल्प मिली है, जिनको भी सीरियस अगर हेल्प मिली है, नीचे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म का लिंक दिया हुआ है, उसको आप भरिए, वहाँ पे सारी डिटेल्स हैं। लेकिन अगर आपने इस प्लेटफॉर्म से प्रिपरेशन की हो तो और किस तरह से हमने आपका सिलेक्शन में कंट्रीब्यूट किया, वो सारी चीज़ें वहाँ पे आप ज़रूर फिल कीजिएगा ताकि हमें एक आइडिया लग सके कि हाँ इतने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो हैं यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से सिलेक्ट हुए हैं।
और वो हुए होंगे, बहुत भर भर के सेलेक्ट हुए होंगे। वो डेटा आपको पूरा जैसे कि मेरे पास आज कल में आ जाएगा तो आपको कल या परसों तक सारा डेटा आपके सामने आ जाएगा। बाकी ये व्हाट्सएप नंबर है, तो इसमें भी आप अगर कुछ शेयर करना चाहते हैं, वैसे गूगल फॉर्म वो ज़रूर भरना है आपको, ये तो मैं आपको ऑल्टरनेटिव दे रहा हूँ डायरेक्ट मैसेज करने को, ठीक है। ये आपका व्हाट्सएप नंबर है double eight four zero two eight six seven three five. इस पर कॉल मत करिएगा क्योंकि कॉल लगेगा भी नहीं। खैर अब बता देता हूँ कि रिज़ल्ट आपको चेक कैसे करना। मैं भी काफ़ी एक्साइटेड हूँ because ये आप ही मान लो कि एक साल बाद का रिज़ल्ट आ रहा है, ठीक है। एक साल बाद रिज़ल्ट आ रहा है मेरे लिए तो, क्योंकि भले आप लोग के लिए दस दिन बाद रिज़ल्ट आ रहा हो लेकिन मेरे लिए एक साल बाद है। खैर ये आपका वेबसाइट है जिसका लिंक आपको टेलीग्राम, आपका जो टेलीग्राम चैनल है जो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक मिल जाएगा, because यहाँ पे मैं लिंक डाल दूंगा ये डायरेक्ट खुलता नहीं, वो खुलता भी तो अलग से ब्राउज़र में खुलता है, पता नहीं अजीब सा वो क्रोम में वैसे खोलना होता है। तो आप वहाँ पे टेलीग्राम पे जाना, वहाँ पे ये मैं लिंक डाल दूंगा, PARMAR DEFENCE नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो वहाँ से आप जैसे ही क्लिक करोगे तो इस वहाँ पे आ जाओगे और वहाँ पे आप लॉगिन करना, जो भी आपके डिटेल्स हों, लॉगिन आईडी और पासवर्ड, वो आपको याद रहना ज़रूरी है। फॉरवर्ड पासवर्ड करके आप वो सारी चीज़ें कर सकते हो अगर भूल गए हो तो। बाकी यहाँ से आपको क्लिक करके सारी चीज़ें डिटेल एंटर करनी होंगी and then you can see your result. Comment section में ज़रूर बताइएगा कि आपका हुआ नहीं हुआ, कितने मार्क्स आए, किस ग्रुप में कितने मार्क्स आए, और फर्दर गूगल फॉर्म भरिएगा अगर आपने इस प्लेटफॉर्म से पढ़ाई की है, तैयारी की है, ज़रा से भी आपको पी टी एस यानी कि जो हमने टेस्ट सीरीज़ ऑफर की थी, महा पी डी एफ या फिर वीडियो से हेल्प मिली थी, चाहे वो मेरी वीडियोज़ हैं, अनुज सर की वीडियोज़ हों या दीपक सर की वीडियोज़ हों मैथमेटिक्स की, अगर आपको हेल्प मिली है then definitely fill that form. And I congratulate all students जिनका सिलेक्शन हुआ है, and I am with all the students जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है with point two five one marks और एनी नंबर ऑफ मार्क्स अगर सिलेक्शन नहीं भी हुआ है फिर भी मैं आपके साथ हूँ। और जिनका नहीं हुआ है उनके खासकर उनके लिए फिफ्टींथ अगस्त को एक स्पेशल अनाउंसमेंट होने वाला है। मुझे पता है आप में से कुछ लोग सोचने लगे होंगे, लेकिन वो आपकी सोच से भी परे होगा, ठीक है, वो आप, आपकी सोच से भी परे होगा। बस मैं इतना आपको कहना चाहता हूँ। मुझे पता है कि आपने क्या सोच लिया होगा लेकिन वो नहीं होगा, बस मैं इतना आपको कहना चाहता हूँ, ठीक है। बाकी आप लोग गूगल फॉर्म भरिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। जी डी फेज़ टू और जिसका नहीं हुआ है उसको क्या करना है, कितने टोटल नंबर स्टूडेंट सेलेक्ट हुए और कैसे क्या आगे चीज़ें होंगी, सारे नंबर ऑफ वीडियोज़ आपको मिलेंगे। अभी तक मैं इसी वजह से नहीं डाल रहा था because C A P F का एक तो पेपर था, ऊपर से मुझे पता था दस तारीख को रिजल्ट आने ही वाला है, तो फिर क्यों ही प्रिडिक्शंस मारो जब दस दिन बाद सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो हुई जानी है, ठीक है। बाकी जिनका एफ कैट का एग्जाम है, सी डी एस का एग्जाम है, आपका एग्जाम मुझे पता है पंद्रह बीस दिन बाद लगा हुआ है, तो आपके लिए भी फुल गाइडेंस होगा एफ कैट, सी डी एस और एन डी ए एग्जाम के लिए भी, because मैं चाहता हूँ कि जिस तरह एयरफोर्स में सिलेक्शन दिए हैं हमने, उस तरह ऑफिसर लेवल पे भी एन डी ए, सी डी एस और एफ कैट में भी दें, और वो इसी बार से ही देंगे। सी ए पी एफ का पेपर ख़त्म हुआ, जो कि एक ग्रुप एक गजेटेड लेवल की पोस्ट के लिए एग्जाम होता है, वहाँ पे भी कुछ स्टूडेंट जाने वाले हैं, एग्जाम क्रैक करने वाले हैं, जहाँ पे मात्र ढाई सौ पोस्ट होती हैं, जहाँ पे यूपीएससी तक के बंदे बैठते हैं, ठीक है, सिविल सर्विसेज के, वहाँ पे भी सिलेक्शन होने वाले हैं। तो C D S, F CAT और एन डी ए हमारे नेक्स्ट टारगेट हैं। इसी बार जो आपका एग्जाम है चार सितंबर को एन डी सी डी एस का, और उससे पहले जो एडमिट कार्ड आ गया एफ कैट का छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस को, उसमें भी आप देखिएगा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने सेलेक्ट होते हैं। बाकी एयरफोर्स के अभी जैसे ही टोटल फिगर आता है वो आपके साथ में शेयर करूँगा, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, और इस वीडियो को भी शेयर करके लाइक कर दीजिएगा अगर मन हो तो। बाकी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। एंड जय हिंद।